तो कैसी कट रही है आज मेले में सुर्पनगा की ना कटी थी फर्दूसन का बद होने वाला है लीला चल रही है हमें सुर्पनगा की जो ना कटी थी उसको आपको लाइफ दखाया आए अब आपको बद की लीला किलिप के माट्डम से ब्लॉग में दिखाएंगे उसके बाद चला है खर्दूसन और स्री राम जी के बीच में महा द्वंद और यह द्वंद अभी कुछी चड़ों में समाप्त हो जाएगा क्योंकि खर्दूसन का बद हो जाएगा मेला ग्राउंड के चारों तरफ जो वास्तिविक दर्सक हैं वो मौजूद है और जो कह सकते हैं लीला में कनेक्टर डिला करने वाली पबलिक है वो उदर खड़ी हुई है चोटे-चोटे बच्चे जब रस्ति ग्राउंड में गुष जाते हैं बवस्ताइं विगाड़ देते हैं तो इस दुन्द को आप देखिए उसके बाद दिखाते हैं आपको 20 सल्पुर्का मेला चले हैं पर इखिए तीर मारा जाएगा उससे खड़ूसन्ड मरेगा लेकिन आप अपनी ऊढ़ी मारकर हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं मारिए उस सब्सक्राइब बटन पर अपनी ऊढ़ी मारिए खर्दूसंड द्वारा एक बहुत भैंकर लीला माया का जो रचना है वो करके भगवाद स्री राम पर आकिरमण करने जा रहा है यह राच्छास खर्दूसंड अब इदर आप सुमिची पीचा जाईए और भगवान का नाम लेता हुआ बग में घाम को चला जाता है प्रदूसंड को चला जाता है सीता हराण एवं जटाई उबद की का लीला इस राम लीला ग्राउंड में संपन होगी आप से ही सब सीखा है आप से ही सब सीखा है वो देखिये पाल की जूला घूम रहा है हम भी घूमे चलके उधर ही आओ यह देखिये बच्चों के चोटे चोटे चक्री जूला यहां पर चल रहे हैं और भाई क्या ही ब्यू है लाइटिंग के साथ इस मनुरंजन वाले अरिया का 306 रिंग लाइट भी यहां पर लगाई गई हुई है 306 इस्टेंड भी बोलते हैं इसे इसकी धायता से आप ओम टीवी रील बना सकते हैं और ठीक सामने यह हमारे गुर्देव की सबसे पसंदीदा दुकान अब क्या हो रहा है और यहां क्या है एक हागया है है आ बच्छों के लिए एक घाडि भी इसवार लाए गी है इसके ㅋㅋㅋㅋ इसे तक कार io कर्याल है रहे बच्छों करेंसेacing थिरो बहु आपिससरे एक मória चल गया बाइव फ़ह महत्मा बघ्दू मै उसकता पाईज होस्फटाएट लग जाए यह देखिए बच्चों की छोटी चल लई है इदर और इसके ठीक सामने चल ला यह बड़ा बबंडर जूला यह देखिए यहां से ऐसा भी वाता है इस बबंडर जूले का चारों तरब तो भाई मीजी की मीजी चल ला है तो क्या ही आपको बोलकर एक्पिलेंगर हो सकता और यह रहा आपका उचा ना जूला और इसके ठीक पराबर में लड़ा हुआ है यह तोरा तोरा जूला आपरेटर वहां बैटे हुए हैं एक म्यूजिक के साथ इसके पराबर में लिड़ा जूला तो इसका नाम बताना है वह बड़ा ट्रेन वाला जूला वह चल आपको पाली मैदान में जितनी वी चीज़ा है वो सारी की सारी सुरु ओड़ चुकी है चोड़े बच्चे बोटिंग कर रहे हैं इस समय है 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 अधर आपको देखने को मिलेगा यह राज डिश्टल कलर फोटो इस्टोडियो पीछे मारे लंका जगमगा रही है और यह पीछे मनोरंजन वाला मैदान यहां से कुछ रहोना एक हल्की फीकी भी दिखती है क्रिश्बन वाले मैदान की क्योंकि में भीव है वो उस तरफ से आता हम चलते हैं विसात खाने वाले अरिया में दुकानों वाले अरिया में यहां कर आप अपनी बात कह सकते हैं इदर मिलेगी आपको आइस क्रिम खाने को जो कि हर साल का और यहीं पर लगता है ठीक बरावर में अंकुर भया के मोमो और अंकुर भया ने इस वार एक नई मुझा सूरू किये स्टिम वाली चौमीन इस्पेसल इस्टीम चौमीन क्या रेड का इसका रेड़ भाहिए 10 रुपय दस रुपया इस रुपय प्लेट उंकुर भया और बताएं चांचना प्रफ्चों यह गया यजिए दिन दिन के लिए वालेड हो ती है अच्छा और तो फ्राब नहीं होती नहीं तीन दिन बाद चोथे दिन इसका कोई काम में नहीं हो गया है और वो जो बजार से आती बेबी चॉइस बगारा और पी जो चौमिन है वहां क्या मैने बर बाद हुआ लो तब भी कामियाब है यह हाफ वाइल चौमिन होती है यह हर क आपको में रूट पर मिलेगी जलाईवी की दुकाने और तमाम फास्ट पूड की दुकाने और यहां आपको अम मिल जाएगी फ्रूट आइसक्रीम कोफी और पीजा भी शुरू हो गया इनके हां और सामने यह धरमू का रेस्टोटेंट यह भी जुरू हो गया है नमस्कार अरे आपको बहुत बहुत दनवाला आपको देखते हैं विल्कुल आप एक जरू लेंगे क्यों नहीं लेंगे कोई चीज जी से सुधार सकते हैं या आप देखा लिए आज के भी घूम रहे हैं और फिर उसके बास साइनिंग गोर्ड के सामने वाली गली को गली नंबर एक मानते हैं इसमें सभी दुकाने लगए आज सभी दुकाने खुली हुई हैं और यहां बिक्रीवी चल लिए गिराह का देखी सकते हैं इसी में अगर म प्लेट की जो दुकान है उसकी त्यारी चल लिए एक यह का प्लेट की दुकान है फैसन जोईलरी सेंट अगर शुरू नहीं कि दी वीडियो मेले की यह पांच मिया चटी गली होगी मंदर वाली गली अगर छोड़तें तो पांच मी गली है और मैं आपको बता दूँ जो प समान की महेंगाई रहती है वह जादा रहती है आप पीछे आती ही पता ही नहीं करते हैं तो कई लोग कई लोग ऐसे होते हैं जो बाद में पांच यह लाश्ट वाली गली में आते है तो फिक्स रहे उसमें हो सकता है थोड़ा वो कंसेशन भी मिल जाए आपको चूट मिल पर खाट तो ह्युकों अथा है जिनका पर एंतजार रहता है कि मेले से पाइब 15 लेंगे संदूग लेंगे वहाँ बाग से रहता रहा प्रिये सब्सक्राइब तो हिए हमारे भाहन की दुकान ही हमारे की दूकान लगती है यह दिखाधे Linda कि यह स्कीरिंग का प्राइस क्या होगा मेले में बाबा गुलिश्टरनात मंदिर के ठीक सामने बाबा के मंदिर के ठीक दाई और आपको मिलेंगी तमाम यह बोरिया बिस्तर रजाई कंमल दरी चादरें पाइदान तमाम चीजें की दुकाने हैं वो इधर आपको मिल यह दुकान तो अभी तयार भी नहीं हुई इन दुकानों की खास बात है यह मेले में थोड़ा हो सकता है लेट शुरू हो लेकिन अंतिम समय तक चलती रहती है लोटके आएंगे भाई और अभी भी देखो यहां दुकानों की तैरियां वो लगातार जारी हैं माल लगा हु मैं हर दिन आ रहा हूँ दासानन महराज रावन के पीछे का चहरा वो आप का है मेले में लगवा अदिक तर किदार ऐसे होते है जिनें हर बार बताना होता है कि अब आपको यह लाइन बो ‫ Guill Data लेकिन आज तक जबसे मैंने उसे मश्वा ला आपको मंचन करते हुए देखा है जिस करदार के लिए हमारा राम लिल्या मिला जाना जाता है वो यही करदार है और उसके पीछे का चहरा है आप ओम नमहापती पते हरहर महादे बाबा गुरे सराथ मंदर के ठीक सामने तमाम फास्ट फूर्ड की दुकाने अरे हां इनको भाईया को भी दिखा देना तो यहां वो से आने दो फर करते हैं यह हमारे वीवर्स हैं जो आपको मिल जाते हैं कहीं ना कहीं वीडियो में देखने के लिए एक भाईया उदर खड़े हुए हैं जिनकी लोग परिशल पर मेले का यहां से और यह वो तमाम लोग हैं जिनके इस हइता से बीशल पर मेले की राम नीला को संपन कराया जाता है प्रते दिन अलग कर या मेहनत करते हैं और जो वास्वित्ता में आपके सामक्ष यो पहुंसती है चाहे वो लाइव किसे थरो पहुंचे चाहे ब्लॉक कि थरो पहुंचे उन सब के पीछे यही चेहरे हैं यही संपन्य कराते हैं इन्हीं की मेहनत से पिरदार भले ही अपने ज भूस्ता हो कि कह दू और आप वही है कि चैनल सब्सक्राइब करो लेकर नहीं कहता हूं जो आपकी मर्जी करो या ना करो और सबस्क्राइब करो लाइक करो या डिसलाइक सब आपड़ेंड करता है आज के वलोग में बसपना ही मिलते हैं अगले व्लाग में तब तक के लिए जहेंद बंदे मातरम मातुजे सलाम जय सबाजी जय कलाम एंड वाइब तो कैसी कट रही है फिर आएंगे इसी जोस के साथ